अगर आपका Facebook account hack हो चुका है और हैकर ने आपका फेसबुक का जो पासवर्ड है, ईमेल और फ़ोन नंबर है, ये सब कुछ रिमूव कर दिया है, फिर भी आप उस अकाउंट को कैसे रिकवर कर सकते हो? तो दोस्तों, अगर आपका Facebook account hack हो चुका है और हैकर ने आपका फेसबुक अकाउंट से आपका जो जीमेल है और फ़ोन नंबर और पासवर्ड सब कुछ रिमूव कर दिया है, फिर भी आप उस अकाउंट को, उस फेसबुक आईडी को कैसे रिकवर कर सकते हो? दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को बिना स्किप किए आप देखिएगा, क्योंकि अगर आपका Facebook account hack होने के बाद आप प्रॉब्लम में फंस चुके हो कि हमें कैसे अपना फेसबुक आईडी को रिकवर कर सकते हैं, हम कैसे अपना फेसबुक आईडी को रिकवर कर सकते हो, तो वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए। दोस्तों, वैसे तो फेसबुक अकाउंट को रिकवर करने का बहुत सा तरीका आपको यूट्यूब पर वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन आज मैं जिस तरीके को बताने वाला हूं, जिस उपाय से आप मतलब फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हो, वो बहुत ही यूनिक है। आप अपने मोबाइल से ही अपना फेसबुक आईडी को आप रिकवर कर सकते हो, चाहे वो हैकर ने आपका ईमेल हटा दिया हो या फोन नंबर या पासवर्ड भी चेंज कर दिया हो और आप एक्सेस नहीं ले पा रहे हो, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो में कैसे क्या करना है आप पूरी स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाने वाला हूं और वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप कर देते हैं तो आपसे छोटी सी भी मिस्टेक हो जाने पर आप फेसबुक आईडी को रिकवर नहीं कर सकते हो और बाद में कमेंट आएगा कि हमारा फेसबुक आईडी रिकवर नहीं हुआ है। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको अपना मोबाइल का कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। तो सर्च बार में आपको टाइप करना है how to recover hack Facebook account. देख सकते हो मैंने टाइप करके रखा है how to recover hack Facebook account. Okay, तो इसको टाइप करने के बाद आप सर्च कर देंगे। जैसे सर्च कर देंगे दोस्तों आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपको थ्री डॉट्स में क्लिक करके इसको डेस्कटॉप वर्जन में कर लेना है, यानी कंप्यूटर जैसा काम करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में एक लिंक आया है, तो देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो इस लिंक पे, पहले वाले लिंक पे रिकवर your account, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे तो आप पहुँच जाओगे फेसबुक हेल्प सेंटर पे। और यहाँ पे आने के बाद देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन आपको विजिट the page के ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना होगा।
जैसे ही आप क्लिक कर दोगे रिपोर्ट कॉम्प्रोमाइज्ड अकाउंट का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो आप इस नीचे की इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप इस ऑप्शन में क्लिक करते ही, ठीक है, तो एक दूसरा एक इंटरफेस आ जाएगा। आपका जो भी अकाउंट है वो आपके यहाँ पे शो कर जाएगा, मतलब जो अकाउंट को आप रिकवर करना चाह रहे हो। तो दोस्तों यहाँ पे आप जिस भी फ़ोन नंबर दिए हो या फिर यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कीजिएगा कि आप जिस अकाउंट को रिकवर करना चाहते हो उस अकाउंट का लिंक को यहाँ पे देना है। दोस्तों लिंक कैसे निकालना है मैं दिखा देता हूँ। तो ये मेरा दूसरा अकाउंट है, तो मैं सर्च कर लेता हूँ। मैं सर्च बार में मेरा वो अकाउंट को सर्च करके निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो सर्च बार में आ गया हूँ और देखिए मेरा सर्च में ही है जो मेरा अकाउंट को रिकवर करना चाह रहा हूँ। तो ये वाला मेरा अकाउंट है, देख सकते हो मेरे फ़ोटो है, लेकिन इसका एक्सेस मेरे पास नहीं है। तो यहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, आपको लिंक कॉपी करने के लिए थ्री डॉट्स में क्लिक करना होगा और देखिए नीचे में कॉपी लिंक का एक ऑप्शन है, इस कॉपी लिंक पे क्लिक कर देना होगा। और जैसे क्लिक कर दोगे आपका उस अकाउंट का लिंक कॉपी हो जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके इसको पेस्ट करना है। दोस्तों किसी किसी का नंबर रहता है, तो हम क्या करेंगे, जो हमारा अकाउंट का जो यूज़र नेम है उसको रख के बाद बाकी हम डिलीट कर देंगे। तो देख सकते हो यहाँ से हमें पूरा डिलीट करना है। अगर किसी का नंबर रहेगा तो नंबर रख के सब डिलीट कर दीजिएगा, ठीक है। तो इसको रखने के बाद देखिए यहाँ पे हम अभी क्या करेंगे, कंटिन्यू ऑप्शन में क्लिक करेंगे। कंटिन्यू ऑप्शन में क्लिक करते ही दोस्तों हमारा जो और एक इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो इस तरह का आ गया है। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे नीचे में देखिए ट्राई अनदर वे का ऑप्शन है, इस ऑप्शन में क्लिक करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो आपका अकाउंट आ गया है। यहाँ पे जो कोई भी हो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पे नो लॉन्गर एक्सेस टू यहाँ पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर दोगे ना दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हो, आप पढ़ भी सकते हो, ठीक है। लॉगिन डिटेल्स, ठीक है, यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शन दिया गया है, आप पढ़ सकते हो। और आपको नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन में क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट के ऑप्शन में क्लिक करते ही दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का एक ऑप्शन आ गया और कंफर्म कर दिया गया है कि ये आपका ही अकाउंट है, ठीक है। मतलब हमारा लगभग 90% काम हो चुका है, मतलब रिकवरी का, ठीक है। तो यहाँ से ध्यान से देखिएगा, तो आपको क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट्स अपलोड में क्लिक कर देना होगा। जैसे आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे देख सकते हो choose the type of ID to upload, ठीक है। आप यहाँ से कोई भी आईडी चूज़ कर सकते हो, लेकिन आपका फेसबुक के नाम के साथ, डेट ऑफ बर्थ के साथ मैच होना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसे कुछ भी अपलोड कर दोगे तो वो वायलेशन के ख़िलाफ़ है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, और डिटेल्स देखने के लिए आप डॉक्यूमेंट्स देख चेक करने के लिए देख सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे हैं, पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस है और बहुत सारे कुछ है, मैरिज सर्टिफिकेट, ठीक है। तो उसका बाद आ, बहुत सारे कुछ है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पढ़ सकते हो। उसके बाद नेशनल आईडी कार्ड, यहाँ पे पान कार्ड का ऑप्शन भी है। तो मैं क्या करूँगा, मेरा ड्राइविंग लाइसेंस डीएल का ऑप्शन क्लिक कर दूँगा, ठीक है, दो नंबर पे। जैसे आप क्लिक कर दोगे, आपका जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना चाहते हो उस हिसाब से क्लिक कर दोगे। टिक मार्क करने के बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन में क्लिक कर देना है आपको। नेक्स्ट ऑप्शन में क्लिक करते ही आपका यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का एक ऑप्शन आ गया है, upload a photo of your ID, ठीक है। जो आईडी आप अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे डिटेल्स पढ़ सकते हो और आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद फिनिश के ऑप्शन में क्लिक कर दोगे, ठीक है। क्लिक कर
तो फिनिश ऑप्शन में क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का कुछ आ जाएगा, मतलब आपका डॉक्यूमेंट सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। आ, वैसे तो दोस्तों 48 आवर टाइम लगते हैं फेसबुक टीम आपके साथ कांटेक्ट करने के लिए, लेकिन ज़्यादातर देखा जाए कि 30 मिनट्स के अंदर ही कांटेक्ट कर लेते हैं। और आपने जिस ईमेल से अपना फेसबुक अकाउंट को लिंक कर चुके हो उस ईमेल को आपके मोबाइल पर एक्टिव रख दीजिएगा, क्योंकि कभी भी आप 48 आवर्स के अंदर कभी भी आपके साथ फेसबुक टीम कांटेक्ट कर सकते हैं, तो आप एक्टिव रहिएगा। तो इसी तरह से दोस्तों आप अपना फेसबुक अकाउंट को रिकवर कर सकते हो और फेसबुक टीम को अपील कर सकते हो अपना अकाउंट रिकवर करने के लिए। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो से थोड़ा से भी अगर आपको हेल्प हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।